ये आगाश्वाणी मध्य प्रदेश है प्रस्तुत है प्रायोजित सजी फोनिन कारिक्रम विशह है मध्य प्रदेश विधान सभा निर्वाचन 2030 तेस मतदान की प्रक्रिया के संदर में और भी तमाम जो आपके मन में प्रशन आते हों वो सब आप लेकर के तयार रहेगा और टेलीफोन के मादे हम से वो पूछेगा आपको बता दें कि आपके सभी के सवालों के जवाब दने के लिए हमारे स्टूडियो में उपस्ती थें मुख्य निर्वाचन पतादीकारी मतदेश श्री अनुपम राजन जी बहुत-बहुत स्वागत है आपके सब्सक्राइब और सर जैसा कि आप आप लोग तो व्यस्ते हैं ही विदान सभा चनाओं के और बलकि वो जवाब जरूर चाहेंगे आप से तो हम उनके सवाल आमंतित करते हैं अपनी तब्याम स्टूदाओं को बता जाते हैं कि वो नंबर जिनके माद्याम से आप जुड़ना चाहते हैं वो नोट कर लें टू डबल सिक जिरो नाइन जिरो टू और टू डबल सिक जिरो नाइन जिरो ट्री एक बार पुना सुनें टू डबल सिक जिरो नाइन जिरो टू और टू डबल सिक जिरो नाइन जिरो ट्री इन दोनों नंबर के माद्याम से जुड़ सकते हैं स्ट्रीडी कोड भोपाल का है 0755 ध्यान रखेगा कि आप किसी तरह के पार्टी पॉलिटिक्स के कुश्चन्स ना करें सिर्फ मतदान से सम्मंदियत विदान सभा के जो प्रक्रिया है इसके सम्मंद में या आपके कोई ऐसे सवाल हो जो मतदान के संदर में हो तो आप जरूर पूचेगा और उनका समाधन पाईएगा श्री अनुपम राजन साब हमारे साथ बने हैं बारा बज़ तक तक तो आप अपने टेलिफोन पर हमारे सवाल ले करके आ जाईएगा इससे पहले कि कोई सवाल है सर हमारा सबसे पहला सवाल एक बहुत महायग कहते हैं इसे जो विश्व के सबसे बड़े लोक तंत्र भारत में होने वाला है और बड़ी आस्था है लोगों की इसमें और इसकी एक निश्पस चुनाओ प्रक्रिया जो आपके निर्तुत में प्रते एक बार होती है इस बार भी आप संबादित कर रहे हैं तो इस प्रक्रिया के जो चरण होते हैं वो जरूर हमारे आमशुताओं को बताएं कि किस तरह से आपकी तयारिया हैं और किस चरण तक आप पहुँच चोके हैं आगे क्या प्रक्रिया है देखे चुनाओ को लेकर के जो तैयारी होती है वो एक साल पहले से हम लोग आरम कर देते हैं सबसे पहला काम होता है मद्दाता सोची को अपडेट करने का जो भी वोटर हैं जो अठारा साल के हो गए हैं उनका नाम उसमें जोड़ जाए और उसके बाद दीरे दीरे लागतार चलती रहते हैं बहुत सारे ऐक्टीविटीज हैं इसके लिए समय सेमा निध्थारित हैं और उसको निध्थारित समयूशेमा में हम लोग करते हैं अज की स्थिति में हम जोटे हैं अब तो चुनाओं में लग भग एक सबता से हैं विल्कुल एक शोता इस पीछ हमारे साथ जुड़े हैं अपना सवाल लिकें आई हम जानते हूं क्या पूछ रहे हैं हमसे हाँ जी नमस्कार जी नमस्कार में राजाराम नगर दिवास पर राजी अगरवाल बोल गया हैं साथ जी राजी जी क्या प्रश्ण है आपका साथ मेरा सवाल ये था कि जैसे कोई विक्ती जैसे एक महले में रहता और वो किसी कारणवस मकान खाली करके जैसे एक दो किलो मेटर दूर चला जाता है जैसे उसे इरिये से तो उसके लिए क्या मतलब सूची बढलाव करवाना पड़ेगा क्या जी जी सर बता देखिए आपक किलो मेटर दूर जाकर के नई जगह रहने लगता है तो जहां भी आप रहते हैं एक दो किलो मेटर रहें या किसी दूसरे शहर में जाके रहें जहां भी आप रहते हैं वहां की मद्दाता सूची में आपको अपना नाम जुड़वाना होता है यदि आपने नई जगह पे पुराने से एक किलोमेटर दूर है तो आप पुराने जगे जाकर कर वोट कर सकते हैं वोट करने के लिए जो जरूरी चीज है वो ये है कि मदाता सुची में आपका नाम होना चाहिए तो यदि पुराने जहां आप पहले रहते थे वहां की मदाता सुची में आपका नाम है औ और आपके वर्तमान निवास से जहां आप वर्तमान में रह रहे हैं, वो जगह एक किलोमेटर दूर है या दो किलोमेटर दूर है, तो आप वहां जा करके वोट डाल सकते हैं. जो बहुत बहुत धन्यवाद राजी वगरवाल जी आपको हमारे इस प्रग्राम में जुड़ने के लिए आपको धन्यवाद देते हो चलते हैं, हम अपने कारिकम के अगले पढ़ाओ पर इने के आम आगे बढ़ते हैं, और जैसा कि आपको बताया है, जो हमारे ऐसे शुरता निर्वाचन 2030 के संदर में मुखे निर्वाचन पताधिकारी श्री अनुपर्म राजन जी हमारे बीचों पस्तिते हैं, आपके सवालों के जवाब देने के लिए हमारे एक और शोता हमारे साथ जुड़ चोगे हैं, हलो, जी नमस्कार जी, नमस्कार सैर, मैं न्यूटन चि होती है, और सर मेरा ये है कि मनलब इतना परचार में करोड़ों रुपे खर्च होता है, तो इसको कानूनी जवाद नहीं पहना सकते ही, मनलब 18 के बार, मनलब आपको जरूरी है मनलब बोट करना, ये मेरा सवाल, सवाल आपका अच्छा है, और कई बार इस पे चर्चा होती है, अभी भी आप देखें, तो पिछले विधानसभा चुनाव में जो हमारे राज्य का जो वोटिंग परसेंटेज था, वो 75 परसेंट था, मतलब 25 प्रतिसत लोगों ने अपने मता अधिगार का जो उनका अधिगार उसका उपयोग नहीं किया, कंपल्सरी वोटिंग करना या वोट नहीं डालने पर जुर्माना लगाना, कुछ जगों पर दुनिया के कुछ देशों में है, अधिकांस देशों में ऐसी चीज नहीं है, और ये उदाहरण भी है कि जहां पर कंपल्सरी वोटिंग है, वहां भी वोटिंग 100% नहीं होती, तो प्रयास यह होता है कि हम लोगों को इतना जागरू करें, या लोग अपने दाहितों के प्रती इत्ती जम्मेदारी के हैसास करें, जैसे आप एक जम्मेदार नागरिक हैं, कि लोगों में ये जम्मेदारी की भावना आए कि वो स्वता आकर के आगे मद्दान करें, कोई कानूनी रूप से या जिसक प्रक्रिया होती है कानून बनाने की आप सब जानते हैं जो जो लोग निती निर्माता हैं जो कानून बनाते हैं उनके ध्यान में नहीं है एक प्रक्रिया होती है कानून बनाने की आप सब जानते हैं जो हमारे निर्वाची जन प्रत्निति हैं उनके माध्यम से चीज़े की जाती है जब ऐसी चीज लगेगा कि कंट्री में इसको शंकर जी आपको जुड़ने के लिए आपने जाग रुकता का परेचे दिया है सर मैं यहां पर इसी बात को जोड़ते वे मैं आपसे बात जानना चाहूंगा कि मतदान ना देने के आप लोगों के जो संग्यान में जो कारण है वो क्या क्या होते हैं जैसे देने के तो हम लोगों को बोला जाग रुकता है उनके अंदर लेकिन ना देने के कोई जैनुन कारण भी ऐसे हो सकते हैं हो सकते हैं जैसे जहां पर मद्दादा सूची में आपका नाम है उस दिन आप वहاं नहीं हैं कई बार देखते हैं कि कई लोग मजदूरी करने के लिए बाहर चले जाते हैं, वो उस दिन वहाँ नहीं आपाते हैं, कई बार बच्चे होते हैं जो कॉलिज की पढ़ाई के लिए बाहर चले गए होते हैं, सिर्फ मद्दान दिनांग को कोई किसी दूसरे राजे में पढ़ है कोई कोई और बाहर पढ़ रहा है तो उसके लिए वह नहीं आ पाता हूं तो एक पर सटेंटेज होता है जो उस जगह पे नहीं है जहां उसको वोट देना और आजकी स्थिति में रिमोर्ट वोटिंग की या ऑनलाइन वोटिंग की सोविधा नहीं है इसलिए एक गैप तो रहता है तो यह कारण मुखरोप से यह है बहुत बहुत धन्यवाद इस बीच एक और शोता हमार सा जुड़े हैं हम उनसे बात्चित करना चाहेंगे इस बीच अपने तमाम बाकिश शोताओं क को जीरो सेवन डेवल फाई एक एस्टीड कोड भी लगाना होगा चलते हैं अपने शोता के साथ हलो है जी सर नमस्कार साब लोकेंद्र वर्मा बोला हूं सर नाना चेड़ा बस इस्टेन उज्जेन मद्यपर्देश साब जी लोकेंद्र जी स्वागत है आपका क्या प्रश है कि देश के लिए जी जी और मेरा प्रशनी है सर के जैसे मेरी माता जी है 85 एर के हैं और अबी आचकल बेज रिश्टे चल रहा है उनका बिमार रहते हैं जी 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 तो ऐसे कुछ सीटिजन के लिए कुछ उनके मत का उपयोग हो सके उनके लिए कुछ विवस्ता है इस है जो घर से अपना मत दे सके हैं चली बहुत अच्छा सवाल है आपका अनुपन राजन सर बता रहे हैं देखे इस बार से यह विवस्ता की गई है कि असी वर्स से अधिक क्यायू के जो लोग है या जो ऐसे दिव्यांग लोग हैं जिनकी दिव्यांगता 40% से जादा है तो वो यह विकल्प चुन सकते हैं यदि वो घर से मद्दान करना चाहें तो ऐसा नहीं है कि इस स्रणी के लोगों को घर से ही मद्दान करना है एक उप्सन उनके पास है विकल्प उनके पास है कि वो चाहें तो मद्दान केंदर पर जाके वोट करें चाहें तो घर से वोट करे और आप अगर अख़बार देख रहे होंगे या पढ़ रहे होंगे तो पिछले लगतार 100 साल से उपर के लोगों निब्वे साल से उपर के लोगों ने घर से वोट किया है और करीब मेरी जानकारी के नुसार बर्तवान में 40,000 से ज़्यादा लोगों ने सुधा का लाव उठाया है तो ये विकल्प आपके पास है इस विकल्प के लिए मुझे ये कि अभी से कहीं अपलाई करना पड़ेगा कि मुझे जिदिन मद्दान दिवस रहेगा मुझे मेरे माता जी का मतरे का उपयोग होगा वहां जाके मुझे संपक करना पड़ेगा ये विकल्प का उपयोग आपको पहले ही करना था मुझे नहीं सायद आप नहीं कर पाए है आपकी बात से ऐसा लग रहा है या हो सकता है कि आने वाले दिनों में जो मद्दान दल है वो आपके घर पे आके आपका आपकी माताजी का वोट दलवाए लेकिन मैं फिर कह रहा हूँ कि यदि मान लीजे कि आपके घर से आप वोट नहीं कर पाते हैं आपने विकल्ब का चेह नहीं कर पाये कि नहीं कारणों से तो भी मद्दान केंदर पे जो बुजर्ग लोग हैं उनके लिए उनको लाइन में नहीं लगना पड़ता उनको इंतजार नहीं करना पड़ता उन जैसे वहां पहुंसते हैं उनका वोट हम लोग डलवाते हैं हमें भी पता है कि बुजर्गों का समान करना है उम्र के कारण उनके सारी का वस्ता वैसी नहीं है तो बुज़र्ग लोगों को ज़रा मैद्दान केंट पे बेट नहीं करता है उनके लिए आराम से बैठने की विवस्ता है तमाम सारी विवस्ता हैं तो सबी म الد्वरों पे विवस्ता नहीं थे कि senior citizens को पहले प्राक्विटा देते हैं बिल्कुल पर वो है कि अब ये समय निकल चुका है कि घर से मद्दान हो सके उसके लिए कोई पहले पहले चाहिए तो यदि आपने विकल्प का चैन नहीं किया है तो मेरे समझ से हो सकता है वक्त निकल गया हो और यदि चैन किया होगा तो हो सकता है आज एकल में मद्दान दल के लोग आकर के मता जी का मद्दान आपकी घर पर आएंगे जी जी सर् बाद लोके अंदरी जी आपको जुड़ने के लिए ये वाकरी में बहुत अच्छा आपने सर जो अनुपन प्रयास है कि इसमें आप बुजर्गों के लिए ये घर मेहीं मद्दान करने के सुधा है हाला कि अभी चुकि पहली बार है तो हो सकता है कि अभी इसका इतना लोगो ज्यादा है जैसा बता रहे थे कि बिस्तर पे हैं चलने फिरने में कठना आई है दिक्कत है तो जैसा मैंने बताया कि करीब 40,000 से ज्यादा लोगों की वोटिंग हम लोग घर पे अभी तक करा चुके हैं पिछले दो दिनों में मैं जरूर उन युवाओं को देख रहा हूँ अपने कारिकामों के महदियम से भी हम देखते हैं कि युवाओं में बहुत बड़ा उसा है खास दोर से वो जो पहली बार वोटिंग करने जा रहे हैं और वो उसा बढ़े मतलब जिन लोगों को अभी ऐसा लग रहा है वो भी इस प्रक्रिया में जुड़ें उसके लिए आप क्या संदेश देना चाहेंगे हम लोग सुरू से जबसे जैसा मैंने कहा कि चुनाओं की गतिवेदी हम लोग एक साल पहले से आरम करते हैं तो हम लोगों ने आरम से ही जो युवाओं वोटर से उनको टार्गेट किया था कि नाम जोड़ने में और युवाओं की संख्या में काफी एजाफा हुआ तो हमारे जो युवाओं साथी हैं वो आगे बढ़के उनका नाम मद्दाता सुचिम उनने अपना नाम जुड़वाया है और मुझे उमीद है कि 17 तारीक को जब मद्दान होगा हम लोग लगातार उ चुनने में अपनी भागीदारी निभा रहे हैं बलकुर यह अपने आप में बहुत अनुभव होता है जरूर वोटिंग करना चाहिए सिर्फ इस अनुभव के लिए ही नहीं बलकि एक महत बड़ी जिम्मेदारी है आपके कंदों पर अपने देश की अपने प्रदेश की सर कार्चुनने का यह अउसर हर किसी को नहीं मिलाया या आपको मिलाया तो इसका महत तो समझते आगया आना चाहिए एक शोता इस बीच पे आगया है अपना टेलीफोन कॉल ले करके और अपना प्रशन ले करके आई हम पूछते हैं उनसे हलो हाँ जी नमसकार नमसकार अपना स nep परिचें दीजी दितिकर मेरा इस परिचां के आपया से नमसक्ति से दूसरी जbay सकते हैंहां पर यह और जुफरा न करहा है चाहिए यह मैं शेका मेरा वृत्पर but पर टॉंसर कंपर डाल सकते हैं और वहुठ हमारी जुई बिच्शा हो गया है तो हम अब ऐता मेर अगर ऐसा है तो सर इसमें के आंगे चुनाए ऐोग ऐसी विवस्था कर सकती है देखें देखें दो दो प्रशने आपके पहले प्रशन का उत्तर यह है कि वर्तमान में ऐसी विवस्था नहीं है आप अपनी विधानसभा छेतर के अत्रिक्त कहीं दूसरी जगह पे हैं तो वह जाकर के इस विधानसभा के लिए वोड डाल पाना आज की तारिक में संभौनी है और दूसरा प्रशन जो आपका था कि क्या आयोग चुनाव आयोग इस तरह की प्रक्रिया पे विचार कर रहा है डिजिटल यूग में तो इसका उत्तर है कि हां विचार कर रहा है और हो सकत है कि आने वाले दिनों में इस तरह की विवस्था हमें देखने को मिले जी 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 और सर एकłe जरूर जरूरी स्वागरते हैं आपके शाहिरी का मौका है दस्तूर है लोग तंत्र का चाया शुरूर है और तोड़ देना इस बार सारी गुरूर है और सत्वा तरीक को मतदान करने जाना जरूर है जाना जरूर है बहुत बहुत सुन्दार है बिलकुल आपने अच्छे अपील करी कि 17 तारीक को हमें अपने मतदान के जो अधिकार है उसका उप्योग करना है बहुत बहुत धन्यवाद आपको इस कारिकर में जुडने के लिए और हमारे बीच अनुपम राजन सार बने हैं 12 बजे तक और भी या आपकी बातों में भी ना आएं इस चीज़ का विशेश ध्यान रखेगा हम इस वक्त जो विदान सभा प्रक्रिया है जो चुनाओं प्रक्रिया है मतदान की प्रक्रिया है या इससे जुड़े वे आपके कोई सवाल है तो वो आप जरूर हम तक पहुँचाईएगा अनुपम राजन साफ हमारे बीचे मुखे निर्वाचन पतादीकारी तो आपके समय का हम सदुप्रियों करना चाहते हैं आपके उन सवालों को हम आमंतित करना चाहते हैं जिससे कि आपकी ये मतदान की प्रक्रिया है ये सुगम हो सके सुगम होने की बात होती है तो सर एक बात अक्सर आती है और जरूर अपने श्रोताओं तक पहुंचाना चाहेंगे कि मतदान के दिन परिच्छे पत्र को लेकर के कई बार भांती हो जाती है किसी के पास में वोटर आइडी कार्ड नहीं है तो वो समझता है कि मैं शायद अपना मत का उपयोग नहीं कर पाऊंगा क होती ही महत पुर्ण प्रस्ण है मने आपने बड़ा अच्छा प्रस्ण उठाया है बड़ा अच्छा प्रस्ण पूछा है यह बिल्कुल सही है कि भरांती हो जाती है कई बार देखिए मदान करने के लिए जो सबसे जरूरी चीज है जो मैंने पहले भी कहा कि उस छेतर की दाता सूची में आपका नाम होना यदी वोटर लिस्ट में आपका नाम है वोटर आईडी कार्ड अगर आपके पास है तो अच्छी बात है वोटर आईडी कार्ड ले करके आप जाते हैं और वोट डाल देते हैं यदी वोटर आईडी कार्ड नहीं है किनहीं कारणों से या पे आप बोड दे सकते हैं O.an के लिए मैं बताऊँ जैसे आधंगार्ध होता है जो खुप काफी लोंगेवेंग लाइसं होता है कुछ लोंगपस पासपोर्ट होते हैं बैंक पास्ट्रप्वूक पर आपका फोटो mm-η-प कई प्रकार के फोटो आईडी कार्ड नहीं है, तो मैं बोट नहीं डाल पाऊंगा, तो यह जो आपने कहा कि कुछ लोगों में इसको लेके भरहम है, वो हम बलकुल क्लियर करना चाहते हैं, सभी को बताना चाहते हैं, कि यदी किन ही कारणों से आपके पास बोटर आईडी कार्ड नहीं कोई भी चीज इस तरह का लेकर जाए है हम लोग इसको विग्यापित भी कर रहे हैं अख़़ों के माध्यम से भी और चुनाओ के समय मद्दान केंद पर भी इसकी सुची लगाते हैं जो पीठा सी नधिकारी जो मद्दान दल होता है वो इसको सुविकार करता है और आप इस बातित के लिए और एक उर्श हो था अपना सवाल लेकर की बीच माना है जी नमस्कार रहा हो का नमस्ते मैं नीटेश मिश्या है मैं नर्सुम्पु से बात कर रहा हूं जी नीटेश जी स्वागत है आपका क्या प्रश्न है जी सवाल है कि मैं जो एक राश्ट एक चुन को देखिए एक राश्ट एक चुनाओ को लेकर के समिती का गठन हुआ है सिरसस्त लेविल पे केंद्री अस्तर पे और उस समिती ने अपनी अनुसंसाएं सौपी हैं एक राश्ट एक चुनाओ का एक निड़ने या कानून संसत द्वारा बनाया जाएगा इस पे बात चल र ही है लोगों से सुझाओ लिये जा रहे हैं इसका परिक्षन किया जा रहा है और अगर इसको कानूनी जामा पहनाया जाता है संसत के अस्तर पे तो जिस दिन ये नियम लागू हो जाएगा उस दिन से हम सब ही लोग इसका पालन करेंगे बहुत बहुत धन्यवाद नितेश जी और आपने एक जागरुक नागरिक होने का परिचे दिया है इस तरह के चिंतन से जरूर अच्छी बाते निकल करके आती है और लोकतंतर का मुख्य उद्श यह होता है कि इस पूरी फ्रक्रिया में हर नागरिक हर इंसान जो बूर्द लेकिन मैं समझता हूं कि यह प्रक्रिया लगातार पांचो सार मतले चलती ही रहती है क्योंकि कई तरह के पूरी चुनाव की प्रक्रिया होती है या इसकी जिम्मेदारियां जो होती है यह तो आपकी लगातार चलती है मैं तो चुनावी वर्स की बात कर रहा था यह साल एक और शोता इस बीच हमारे बीच है हलो जी नमस्कार जी आपके हाँ नमस्कार अपना नाम बताएं जी जी गांधी पार्क मनपूरा जिला शिवपूरी मद्द पुदे से मनोज नाम दे बोला सर जी जी मनोज जी बहुत दो स्वागत है आपका प्रश्न करें जी सबसे पहले तो मैं सर जी को दिल से बहुत धन्माद दे जी जूँ कि इतनी भाग दो बड़ी जिन्दी में इतना सा समय निकाल कर सोताओं कर समस्या का समधान कर रहे हैं सर जी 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 बल्कुल इस बाद आपका ज़रूर इस तार से चर्चा करेंगे अभी आने हो अले समय है दूसरा प्रस्टन है कि अगर कुछ ब्यक्ति गाउं लेवल में ब्रहांती रहती कि हमें मत्दान नहीं करने जाना और अगर उनको समझा कि अगर मत्दान करने को तैयार करके उनको ले जाएं कोई प्रकार का आर्था संयता का उलंगन तो नहीं होगा कि आज़े आपके दो सवाल हैं पहले सवाल का उत्तर है कि कोई ऐसा मत दाता है जो देख नहीं पाते हैं नैतरहीन है या बहुत ज्यादा बज़र्ग हैं हात का पर रहे हैं चलने में दिक्कत है और वो बटन दवाने में उंगली काम नहीं बगएर बगएर जो भी बज़र्ग लोगों के जहां पर voting compartment रखा हो जहां मसीन रखी होती है वहां तक जा सकता है उनकी मदद कर सकता है इसमें सिर्फ यहいう होता है कि जो आदमी मदद करता है उससे भी उमीद कि जाती है कि वह भी मददान की गोपनियता बनाये रखेगा दूसरा इसमें यह होता है किTER जाएगा वहां कोई दूसरा आठारा साल से अधिक का बच्चा परिवार का या पास्पोर्ट से चला जाएगा तो यह तो पहले सवाल का जवाब है दूसरा सवाल आपका था कि यदि कोई वोट डान लेका निरने किसी का नहीं है और आप उसको समझा बुझा करके मद्दान क इन तक लाने का प्रियास करते हैं तो आचार संगिता का उलंगन तो नहीं होता अब इसमें देखना पड़ेगा कि आपका जो प्रियास है वो किस प्रकार का एक हुआ किसी को सिर्फ समझाना कि चलो वोट डालने चलो और यदि आपके प्रियासों में कोई राजनितिक संब मतलब सही उद्देश से के साथ अगर आप किसी को समझा रहे हैं और उसको इस बात के लिए प्रिरित कर रहे हैं कि भई तुम्हें वोट देना चाहिए तुम अड़ा धिकार है तुम क्यों नहीं दे रहे हो चलो वोट दो तो इसमें आचार संगिता का कोई उलंगन नहीं ह बहुत धन्यवाद मनोच जी आपने अच्छा सवाल पूछा उसके आपके मादिम से तमाम उन शोताओं तक ये बात पहुची जो इस बातचित का इस ग्यान का लाप ले सकते हैं बहुत धन्यवाद आपको बता दे एक बार फिर से सजी फूनिन का रिकम जारी है अपसे ले वो आप इन नमबर्स के मादिम साम तक पहुचा ने तू डबल सिक जिरो नाइन जिरो टू या फिर तू डबल सिक जिरो नाइन जिरो थ्री और इसके पहले एस्टिडी कोड लगाएं जिरो सेवन डबल फाइव जो कि एक शोता लगाता है हमारे साथ जोड रहे हैं आप भ अचार संगिता एक तरफ से सभी पॉलिटिकल पार्टी के द्वारा मिल बैठ करके बनाएगा यह कोड ऑफ कॉंडक्ट है जिसमें सभी राजनेतिक दलों की सहमती है कि चुनाओ के दौरान प्रचार प्रसार के दौरान यह किया जाएगा यह करना चाहिए और यह नहीं करन चुनाओ लड़ रहे हैं और सभी पॉलिटिकल पार्टी जो उनहीं के द्वारा तयार किया एक तरह का आचार संगिता उसका पालन करें इसका हम लोग प्रयास करते हैं पालन कराने का और जहां भी इसके उलंगन के शिकायत आती है उसकी जाज की जाती है और जो भी निमान की उमीद की जाती है कि वो एक निस्पक्छ वाता वरण में काम करेंगे और फ्री फेयर और निस्पक्छ चुनाओ सुनस्चित कराएंगे तो यह आचार संगिता का जो विस्तार से सर ने बताया है इस मैं आदिया आपको कोई प्रशन ने पूछना है तो आप हमारे नंबर सपर फून कर सकते हैं सर से और विस्तार से बाचित कर सकते हैं मत प्रभावित करने की बात भी आती है तो यह भी आचार संगिता में शामिल होता है तो इसके लिए यदि को इस तरह की कोई गतिवीत ही होती है तो क्या-क्या प्रावधान होते हैं खास दोर से आम जन के बढ़ जाती हैं, गाड़ियों के चिकिंग होती है, नाकों पे पुलिस होती है, और काफी इसमें जबती वगरे के कारवाय भी होती है, कुछ कभी अनकाउंटेड नगदरासी प्राप्त होती है, कई बार मदीरा प्राप्त होती है, जिसको हम बोलचाल के भासा में दारू कहत हो प्राप्त होता है कई बार हमें गोल्ड और सिल्वर प्राप्त होते हैं जिनका हिसाब किताब नहीं होता तो इस तरह की चीज़ें भी बरामद होती हैं कुछ ऐसे आईटम्स भी होते हैं जैसे हजारों की संख्यां में साडियां हों, कंबल हों, घड़ी हो, जो साइद जिसके माध्यम से मद्दाता को प्रभवित किया है सकता हूं, तो इसको भी पकड़ने के लिए जो जितनी एजनसी हैं, पुलिस है, एक्साइज है, इंकम टैक्स है, सभी लोग मिल्जूल करके काम करते हैं, और काफी मात्रा में ये बरामत की मद्दाता इसमें भी अभी होई है, जी जी तो इसमें आम जन जो जिनकों है दी जाते क्या, उ कोई भी आदमी इस तरह के प्रलोभन से बचे, बहकावे से बचे चुकी, तमाम प्रकार के साधनों से, संसाधनों से इन पर नजर रखी जा रही है, तो मद्दाता को भी इन से बचना चाहिए, और जो लोग ये कर रहे हैं, उन पर तो सक्त करवाई होती है, जी जी जी, कि हमारे आदानी मुख चुनायत मद्ध बरदेश अनपौनी से बात कर रहा हूं, जी जी, हमारे बीचे आप अपना नाम बताएंगे, जी, मैं सुरोता हो लेके नाद इनका स्वागत करता हूं, मैं आपका सर जी, एक मद्दाता बोल रहा हूं, मेरा नाम है कमलेश कहार, जी, अब सवाल करें चल रहा है, कुछ मद्दाताओं तक हम पर्चियां उनको मिल गई है, कुछ लोगों को मिल जाएंगे एगले एक दो दिनों में, बीच में देवाली तेवार भी है, सवाल यह है कि मद्दाता पर्ची सिर्फ आपको यह बताता है, उस पे आपका फोटो नहीं होता, मद्दाता पर्ची से सिर्फ यह पता चलता है, कि आपका बूस नंबर कौन सा है, मद्दाता सुची में आपका क्रमांग कौन सा है, वो पर्ची लेकर के जब आप जाते हैं अंदर, तो जो पीठा सी नधिकारी होता है, उसको आपका नाम ढूड़ने में सहूलियत होती है, जैसे आप अंदर गए, और उस पर्ची पे आपकी सरल करमांग 295 लिखा है, तो पीठा सी नधिकारी अपनी मद्दाता सुची पलटता है, 295 पे चेक करता है, आपका नाम देखता है, वो टिक करता है, आपको आगे बढ़ा देता है, यदि मेरे पास वो पर्ची नहीं होती है, और मै सिर्फ अपना नाम बताता हूं, तो उसको सुची में नाम ढूड़ना पड़ता है, जिसमें काफी समय लग जाता है, लेकिन, लेकिन मद्दाता पर्ची, सिर्फ मद्दाता पर्ची के आधार पे आप वोट नहीं दे सकते हैं, चुकि उस पे फोटो नहीं होता, तो मद्द परची के साथ-साथ, जो हम लोगों ने पहले बात की, कि तेरह प्रकार की जो दस्तावेज हैं, उसमें से कोई भी एक, अगर वोटर आईडी है, तो अच्छी बात है, वो नहीं है, तो कोई बात नहीं है, पैन कार्ड हो, आधार कार्ड हो, वो भी लेकर आप जा सकते हैं, औ मैं एक बात और आपको मद्दादा परची से संबन देती, बता दू, कई बार ये भी भ्रम हो जाता है गाहों में, और आप चुके इतने जागरुक मद्दादा हैं, और आपके कारण इतने सारे लोग जो सुन रहे हैं, ये बात असपस, ये बात असपस, ये बात रोगना लोगों को जागरुक करने के लिए मैं सर जी वोट के रोज ही कुछ ना कुछ लिखता है, बहुत अच्छी बात, आप ये सुन लेजे मेरे बात, मैं ये कहना चाहरा हूँ कि कई बार लोगों को ये भ्रम भी हो जाता है, कि हमको अगर वोटर स्लिप नहीं मिली, मद्दाद पर्ची किनी कारणों से नहीं मिल पाई है, तो भी उसका कतरी मतलब नहीं है कि आप वोट नहीं डाल पाएंगे, आप मद्दान केंद पर जाएए, आपके बाहर में बीयलो एक बूत लगा के बैठा होता है, आपको पर्ची नहीं मिली है, आप बीयलो को बताईए, पर्च पर्ची में है, आप वोट दे सकते हैं, तो आपके पास मद्दाता पर्ची नहीं है, तो भी आप वोट दे सकते हैं, आपके पास वोटर आईडी कार्ड नहीं है, तो भी दूसरे कार्ड के मदल से आप वोट दे सकते हैं, तो चुकि आप इतने जागरुख हैं, इसका भी प्रिरीद करने मद्दान करने के लिए बहुत अच्छी बात है और सबी लोगों को इस तरह से कदम उठाना चाहिए जिससे ज्यादा से ज्यादा प्रतिशत मद्दान का हो पाई एक और 27 बीच हमारे साथ जुड़े हैं आईए हम पूछते हुं से उनका प्रशन हालो है नमस्ते जी नमस्ते जी मैं धर्मेंद्र लोदी बात कर रहा हूं गिराम सेकपुर जिला सागर से जी धर्मेंद्र जी बहुत बहुत स्वागत आपका जी क्या प्रशन पूछन पूछ कि सर जो नए मद्दान केंद्र जैसा कि आपने कहा था कि हम लोग बना रहे हैं और जो नए मद्दान केंद्र को हमने चिनित किया है तो क्या उन नए केंद्रों की जानकारी हमें मिल सकती है ताकि हम देख सकें कि क्या हमारे यहां भी जो की मद्दान केंद्र खुलना था ख जानकारी भी उपलब्द है आप चेक कर सकते हैं इसके आलावा एक सो तीन सहायक मद्दान के इंदर भी हम लोग बना रहे हैं चौन सथाजार पांट सो तेस कैतरिक्ट ऐसे मद्दान के इंदर जहां पे मद्दाताओं की संख्या पंदरह सो पचास से जादा है वहाँ पे एक और उसी बिल्डिंग में या उसी जगह पे एक और सहायक मद्दान के बना रहे हैं ताकि एक ही जगह पे ज़्यादा वोटर की लंबी लाइन न लगे तो समझ लिए कहीं मान लिए सोले सो मद्दाता हैं तो पहले वहाँ एक बूत होता था अब दो बूत हो जाएगा इसकूल के पहले एक कमरे का उपयोग करते थे अब दो कमरे में करेंगे और बूस को आट सो आट सो में बांट देंगे तो आट सो मद्दाता एक मद्दान के इंद में हो जाएगे आट सो साहायक में हो जाएगे तो आसानी से वोटिंग हो जाएगी ज़् इन जारने करना पड़ेगा बिल्कुल सारा कुछ मिल जाएगा आप देख लीजिए बहुत धन्यवाद धर्मेंद्र जी और आपने भी एक जागरुप नागरिक होने का परिचे दिया है हमें वास्तों में इस लोकस्तंत्र के महतु को समझते वे इस तरह से जागरुप होने के आवश्यक्ता है कि हम तमाम जानकारियां स्वयम रखें और सिर्फ अपने तक न रखें इन जानकारियों को उन लोकों तक पहुँचाए जिन तक अभी नहीं पहुँच भाई और साथ इसे लोग जो कमपड़े लिखें हैं ज़्यादा जागरुक नहीं हैं घरों में हैं घरों महिलाएं उन तक ये जरूर जानकारी पहुचा हैं क्योंकि ये बहुत जरूरी है कि हम अच्छी सरकार हो अच्छे जिम्मधार लोग हों हमारे चुनेवे लोग हों हमारी प्रक्रिया के माध्यम से पहुंचे हो इन तमाम बातों का ध्यान रखते वे इस बात की गंभिड़ता को समझें और जैसा कि हमने सवाल किया भी था पहले कि कई लोग जो मतदान नहीं करते हैं उनके पास कई बार कोई वाजिब कारण भी नहीं होता है कई लोग इसको बहुत सवाल लेकर हमार साहथ आ आए है हलो जी नमस्कार जी नमस्कार जी मैं गराम गप्रत जिला सागर मद्दपरदेश से लिपिन का टारे बात करना है जी विपिन स्वागत है आप क्या परश्न पूछनीं पूछना चाहते हैं जी सर मेरे एक सवाल था मेरे दोस्त का अभी बो प्रफिर बूट दे सकते हैं या नहीं दे सकते हैं इसके बारे में जाना है? मद्दाता सुची में अगर नाम है तो वोट दे सकते हैं वोटर कार्ड के अलावा मान लिजिए उनके पास आधार कार्ड होगा आपके दोस्त के पास या उनके पास पैन कार्ड होगा हो सकता है गाड़ी चलाते हो तो ड्राइविंग लाइसेंस हो बैंक में खाता होगा तो की पास बुक होगी तो इस तरह के कई सारे दस्टावेज हैं बारा प्रकार के दिगर ॥ दस्टावेज हैं जिनकी आधार मिन्में से किसी भी एक की आधार पे हैं अगर आप बैंक की पास बुक भी लेकर की बात है एक महीने पहले की तो इसलिए मैंने सूच आपके पास अगर बार बार पर वही बात कह रहे हैं और अच्छा सवाल है आपके माध्यम से इस चीज दुबारा बता रहे हैं कि यदि वोटर कार्ड हमारे पास बनके नहीं आया है या मानलो मेरे पास है भी पहले से तू जरूर डाल पाएं जी सर और दो लाइन है अगर आप अनुमती दे तो जरूर बोल दो बस लाइनों के समया आप ध्यान रखेगा कि वो राजनितिक दलों से पर इतना हो बहुत अच्छी बात है आज कुछ बिसेश किया जाए मतदान करने का सब को उपदेश दिया जाए प कि सर केवल चुनावाई होगी नहीं बलकि जनता है संदेश पहुंचा है कि हम इसको स्विकार नहीं करेंगे इस तरह की किसी भी प्रलोभन को और हम अपने ही बुद्धी से और हमारे अपनी प्रेड़ना से और विवेक के साथ हम दिर लेगे लोग तंतर का उदेश ही है कि और अपना सही गलत का नेड़ने खुझ चुने किसी प्रकार के प्रलोभन किसी प्रकार का बहकावा ये सब जनता को स्विकार नहीं है संदेश आपने दिया बहुत अच्छा तो बहुत बहुत धन्यवाद विपन कटारे जी इसी तरह से आप जुड़ते रहें हमारे तमाम बाकिस शोताओं को भी हम प्रेरीद करेंगे कि वो जरूर अपना प्रश्णम तक पहुंचाएं आपके प्रश्णों के माद्यम से सिर्फ आप ही के बातों का समाधान नहीं ह ही होगा क्योंकि आपके माद्यम से दूसरे लोगों के प्रश्णों का भी हाँ पर समाधान होता है आपको बता दें अपसे लेकर के लगवग 20 मिट का समय और बचाए 12 बज़े तक का हमारा समय है सजीव फोनिकारिकम के लिए और इसमें हमारे बीच वे पस्तित हैं मुख् इसे भी लगाना तो आप पहले स्टेडी कोड लगाए इसके बाद नमबर्स लगाएं हमसे बाच्चित करें और इन 20 मिनिट में सर की उपस्तिती का भरपूर लाव लें उनके ग्यान का लाव लें उनसे मारे दृश्ण पराप्त करें एक सवाल जुड़ चुका है हमारे श सब जानते हैं कि प्रजातंत्र में वोटों के माध्यम से सरकार चाला जाते हैं जाती है आपने पहले भी वोट दिया होगा चाहे वो लोकसभा हो या विधान सबा हो सरकार का चयन जनता करती है वोट के माध्यम से तो वोट की ताकत तो हम सब जानते हैं कि सरकारे बनती हैं सरकारे आती हैं जाती हैं जो कहा भी जाता है तो प्रजाय तंत्र में मद्दाता का एक एक वोट बहुत कीमती है बहुत महतपूर्ण है काफी ताकतवर है इसलिए हम लोग कहते हैं कि हर वोट महतपूर्ण है और हम चाहते हैं कि cent percent मद्दान हो, ताकि एक एक vote, जो मद्दाता का है वो उसकी जो ताकत है उसका लोकतंत्र में इक Τरह से contribution उसका योगदान हो सके जैसे सर मैं तो यह मानता हूँ कि लोट हमारे लिए वह संचे सकती है जो पांस सालों में हम अपने जोकों को निवारेंड कर सकते हैं और आने वाले जिनों को सुकों में बद्लाव लादब बिल्कुल सही का आपने और ये भाव नहीं है इस लोक तंत्र की आत्मा है यह हम यदि अपने वोट की शक्ति को समझेंगे तो ही हम अपने एक बहुत अच्छा हम लोग का काम कर सकेंगे और इस लोक तंत्र को हम सफल कर सकेंगे और बहुत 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 बहु आपकी भावना है हम तक पहुंचाने में और के लिए और साथी साथी ये लोगों ये समझेंगे कि एक मतदाता की आवाज है तो इसका असर बहुत ज्यादा होगा है ना तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका इस कारिक में जो नेकले हम चलते हैं अपने अगले शुता कियो हल जी मैं सिंपूर बड़ा से राजिस नेमा बोल रहा हूं राजिस जी बहुत बहुत स्वागत आपका क्या प्रश्न पूछना चाहते हैं मेरा सवाल है जो देखा गया है जो संबेदं से मतदान कंडर होते हैं वहां पर सुरक्षा के लिए जो करμी सेनात होते हैं पियादी कोई SPITOSH की कोई गटना होती है तो वहां पर उपलद मतदाता है उनकी सुरक्षा के लिए क्या परवंद होते हैं जी सर बता रहा है आपको इसके बारे में देखे जो सम्विदंशील मदान केंडर होते हैं वहाँ पे सामाने तया हम लोग जो सिंटरल फोर्स होती है जो केंडरी पुलिस होता है जैसे बी एस एफ है, सी आई एस एफ है, आई टी बी पी है इस तरह केंडरी पुलिस बल होता है, जो आप जानते हैं बार की फोर्स होती है इसके अलावा वहाँ पे हम लोग और चाक चॉबन बेवस्थाएं रखते हैं कैमरे की बेवस्था होती है, माइक्रो आफजर्वर की बेवस्था होती है मोबाइल टी में काफी फ्रिक्वेंटली काफी कम समय में वहाँ पहुँच जाती है और बार बार देखती रहती है यदि कहीं कोई जड़प हो गयरा होती है, जैसा आपकी चिंता है कि यदि कुछ ऐसा होता है, तो वहाँ पे जो लोग लाइन में खड़े हैं या जो लोग वोट डालने आएं हैं, उनके सुरक्षा की क्या विवस्ता होगी तो सबसे पहले मैं बता दूँ कि हमारे लिए जितना महतपॉर्ण हमारा मदांदल होता है उस से कोई कम महतपॉर्ण हमारे लिए जो मदाता वहाँ उस परिसर में वो नहीं होते तो जो जड़प होती है या कोई अगर इस तरह का इस तरह की घटना होती है मान लीजे तो पूरा प्रियास होता है और हम लोग सुनस्चित करते हैं कि जो लोग उसमें सामिल नहीं है जनका उस घटना से कोई वास्ता नहीं है जो चुप चाप अपनी बारी का इंतजार कर रहे हैं लाइन में खड़े होके उनके साथ किसी प्रकार का गलत कुछ भी नहों और हमारा पूरा ध्यान जो हाँ पुलिस फोर्स है उनको ट्रेनिंग बेसी तरह की है कि जो लोग गंदगी फैला रहे हैं मतलब उपद्रों कर रहे हैं और इस तरह का प्रियास कर रहे हैं उनके साथ सक्ती से निप्टा जाए आम जनता को कोई दिक्कत या कोई तकलीफ नहों यह हम लोग सुनिश्चित करते हैं जी बौट थनिवात राज़ेश जी आपको इस करका में जुडने के लिए अपना सवाल तक पोझाने के लिए और इसके मार्दियम से अपके सवाल पूछना चाहते हैं? मैं बोलना चाहता हूँ कि जब हम मदाता और देने जाए, बूत में तो उसके मोबाइल पती बन रहना चाहिए, कि मोबाइल से फोटो किछ लेता है कि मैंने इसको और दिया और पैसे देके जाता है, यहने कोई वहाँ पर दिया हूँ. सर इस तरह की कोई सम्भावना होती है जाता है? सर नहीं होना चाहिए था, हम लोग पूरा इसको इन से और करेंगे कि प्रदेश के किसी भी मदान के इंदर में कोई भी वेक्ती मोबाइल लेकर के अंदर नहीं जाएगा, ताकि वह इस प्रकार की जो खटना आप बता रहे हैं, कि हमने किसको वोट दिया, उसकी फोटो कही नहीं चले और फिर उसको दिखाए, ये बिल्कुल गलत है, और एक और बात कहता हूँ, इसी में आपके प्रस्ट के उत्तर में है, कि यदी कोई मदाता हमारे तमाम कोशिसों के बावजूद छुपा करके किसी तरह से मोबाइल लेकर जाता है, और वो फोटो कहीच के दिख है, तो कोई भी वेक्ति अगर अपना फोटो कहीचता है, मदान करते समय और बताता है कि मैंने फ़ला चुनाव चिन्ह पे मदान किया है, कई बार देखते हैं हमारे युवा साथी, उनको सलाह भी दे रहा हूँ कि कई बार लोग उसको अपने फेस्बुक अकाउंट पे या आपने ऐसा किया, आपने उसके फोटो शेप, एक तो फोटो लेना ही गलत है और उसको शेयर किया आपने पब्लिक डोमेन में दुनिया के सामने, तो वो कानून अपराद है और आपके खिलाफ करवाई हो सकती है, जी, बहुत बहुत धन्यवाद धिनिश जी, अपने सवाल के मादियम से बहुत अच्छी जान करें, आम शोताओं तक पहुचा है, एक और शोता इस बीच अपना कुछ प्रशन लेकर, हलो, हलो, जी, नमस्कार, जी, नमस्कार, जी, ब्राम पोकरनी जिला हर्दा, मद्देश में राम नरान मालविया बोल रहा है, जी, बहुत बहुत लोगों ने पहले बात की, यदि आप प्रारम से सुन रहे हैं, तो एक तो यह है कि यदि आप जिस्टी बादित हैं, और आपकी जो दिव्यांगता है, वो चालिस परसेंट से ज्यादा है, अगर आपके इस डॉक्टर का सर्टिफिकेट है, तो आप घर से वो डालने की सु करते हैं कि नहीं, चले हम मदान केंदर पर ही जाते हैं, चुकि लोगों से मिलना जुलना भी होता है, कई बार एक माहौल भी होता है, तो यह देखा गया है कि गाओं में लोगों का मदान केंदर तक जाने का ज़्यादा होता है, और सभाविक भी है, तो मदान केंदर पर भ वेक्टी आपकी मदद के लिए जा सकता है। यदि कोई नहीं है तो वहाँ पे हमारे पास वोलेंटियस होते हैं, NCC के बच्चे or NSS के बच्चे होते हैं, Scout Guide के बच्चे होते हैं, वो आपकी मदद करते हैं, आपको अंदर ले करके जाते हैं, और आप आसानी से अपना वोट डाल सकें, यह वो काम कराते हैं, तो आपको किंता के जोरत नहीं है, आप मदान केंद पर जाएए, आपको हर तरह के सुधा मिलेगी, जी, सर जी, एक छोटा सा मुझे जाउट है, मैं जानना चाहरा था कि जैसे किसी अधर वक्ति के साथ अगर मैं जा रहा हूं, या मतलब कोई अधरी चीज़ वक्ति के साथ मदान कर रहा हूं, तो उसकी गारेंटी क्या है कि मैं सही मदान कर रहा हूं, जो आप किसके साथ जा रहे हैं, उसका चैन भी आप करते हैं, कई बार जैसे मान लिज़े, आप हंड़िट परसंट दिस्टी बादित हैं, और आप घर से अगर मदान के इंदर तक जाएंगे, तो कोई ने कोई तो आपके साथ जाएगा, जो आपको ले करके जाएगा, तो जो आपको ले करके जा रहा है, वो आपका साथ ही बन सकता है, या जिस पे आपका भरोसा है, जिस पे आपका ट्रस्ट है, वो आपको ले करके चला जाएगा और वो आपकी मदद कर देगा मद्दान के अंदर के अंदर मद्दान करने में बहुत बहुत धन्यवाद राम नहींड जी आपने सवाल किया और अब एक और सवाल लेकर हमारे पीछे एक और शुरता हलो नमस्ते सार जी नमस्ते जी यह थाप से बात हो रही सार हाँ जी हमारे साथ अनुपम राजन साभ है मोख्य निर्वाचन पतादीकारी तो आप यह कोई प्रशन करना चाते है उनसे कर सकते है पहले आप अपनो नाम बता दे मेरे नाम प्रसान चोरसिया है मैं दमो जली से हूँ दमो से आप बोल रहा है चले सवाल करें आप सवाल है सर जैसे मेरी बहन है उसका नम पहले यहां जुड़ा था उसकी सादी के दो साल हो गए अप भूए अपनी ससराल में रहती है देखे नियमा नुसार जो जहां रहता है उसको वही नाम जुड़वाना चाहिए जैसा आपने कहा कि आपके बेहन के शादी दो साल पहले हो गए ससराल में है तो उनके लिए उनके लिए भी यहां आना हर बार चुनाओ के समय साइद संभोना हो कई बार पारिवारी कारणों से आदमी नहीं आ पाता वह आए अच्छी बात है लेकिन कई बार आप नहीं आ पाते तो अगर वहीं पे जहां आपका सामाने निवास है वहाँ पे नाम रहेगा तो वो डालने में आसानी होगी तो उनको वहीं बोलिया लीगैलिटी वही बता रहा हूँ आपको कानूनन यही है कि आप जहां पे सामाने तया निवास करते हैं वहाँ पे आपका नाम होना चाहिए नाम परिवर्टन यह नहीं कराना होगा नाम किनको यहाँ से कटाना चाहिए और जहाँ शादी हुई है सस्वराल में जहाँ पे रहते हैं वहाँ नाम जुड़वाना चाहिए प्रशान जी आपने आपकी बात का समाधान हो गया बहुत बहुत अन्यवाद एक और शुता अपना सवाल लेगा हलो इंद्रभान सिंग बहुत अस्वाकत आपका प्रश्न करें सर यह जैसे बहुत लोग क्या होता है कि इलाज के लिए कासी दूधराज जाते हैं उनका इलाज चलते रहता है कासी लंबा समय लग जाता है तो लोग मतदान का मतदान नहीं कर पाते हैं कुछ ऐसा सिस्टम बनाएजाए सर कि वो लोग भी मतदान करें जैसे मतदान अधिकारी जो है यह उनसे जो जो इलाज कर जाते हैं तो हर जगा कर जैसे हार स्पूटल का जो ही है उनका बेवरा लेके सर उनका भी उस जगह पर वोग जाके मतदान उनका कर सकते हैं अच्छा है हम लोग की ध्यान में है जैसे हमने पहले ही कहा चर्चा में अगर आप पहले से जुड़े हैं तो कि बहुत सारे लोग नौकरी के सिलसले में बाहर चले जाते हैं बहुत लोग सीजनल माइग्रेशन होता है कमाने खाने के लिए जाते हैं बहुत बच्चे बाहर पढ़ने जाते हैं उसी में एक स्रेनी आपने अस्पताल के इलाज वाली कही लेकिन वर्तमान में अभी ऐसी वेवस्था नहीं है कि रिमोट वोटिंग अलाउड हो उसकी वेवस्था भी नहीं है आने वाले दिनों में इस पर विचार चल रहा है यदि इस तरह के नियम निर्देश बनते हैं तो इसका फाइदा डेफिनिटी उनलों को होगा जो लोग कि नहीं कारणों से मतदान दिनांग को वहां पर नहीं है जहां उनका वोट ह मतदान उस समय में नहीं है करण माली जो वहां के आ जाते हैं तो जैसे कि कुछ से डेटा और वो तो बढ़ा वात्रकी डेटाओ दिया जाए उनको चांसे दिया जाए ऐसा कोई नियम नहीं है देखिए मतदान का एक दिन तै हो गया जैसे मान लिजिए मतद्देश में सत्र हैं जो दूर दराज के जगह पे पोस्टेड होते हैं कोई कास्मीर में है कोई मनिपूर में है कोई नागा लैंड में है जिनको हम सर्विस वोटर्स बोलते हैं तो इन लोगों को पोस्टल बैलट की सुविदा होती है और यह पोस्टल बैलट से मतदान करता है जी तो यह प जी बहुत बहुत स्वागा ते राम जी आपका जी जी अनुपम राजन जी को इतना अनमोल समझ देने के लिए मैं उनका आभारी रहूंगा धन्यवाद आपका जी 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 ये है हमारे पीटा जी स्री मोटीलाल गर्ज जी तीराती बर्श के हैं पर अभी तक आएंगे कितने दिन बाद आएंगे सत्रा तारीक के आएंगे पहले ही आएंगे उसके आगे आएंगे तो आप अपने बीयलो से पूछ लीजिए हो सकता है आजकल में आएंगे अगर उन्हें फार्म भरके दिया हुआ है चुकि एक दिन में सभी का मद्दान करना संबो नहीं होता अलग-अलग गाओं है अलग-अलग रूट पे हैं तो चार-पांस दिन लगता है पूरे प्रदेस में ये काम चल रहा है बज़र्गों से उनके घर पे वोटिंग कराने का आप अपने बीयलो से चेक कर लीजे वो टेलीफोन करने के लिए आपके टेलीफोन के बारे में से बहुत सार्ड़गों के शंकाओं का समय होता है और अब ये अन्तिम पांच मिनिट का समय है जिनको भी अपने सवाल करना जल्दी जल्दी फोन लगाएं और अपने सवाल हम तक पहुँचाएं एक बात बीच में आ बात है लेकि इतना बड़ा महायग्याफ करा रहे हैं और जिस तरह से कूल आप हैं जिस तरह से हाँ का तो इसकी बीचे कह रहा है सर्थरा सार्व एक्ति का सवाल ने ने कोई रहस से नहीं है देखिए काम बड़ा है इसमें कोई इसको मैं डिनाइ नहीं करता हूं जी इसमे है मतलब इसमें मैं जो हमारी सबसे नीचे की कड़ी हमारे जो बीएलो साथ ही है बीएलो है बीएलो के बाद हमारे राजस्वा का पूरा है कलेक्टर से हैं तो यह काफी जो खास करके जो जिले की टीम है जो कलेक्टर के नहीं तुमें काम करती है इसका मैं स्रे यदी अगर कि अपना काम बेटर ढंग से कर रहे हैं और हम लोग पूरी तरह से कमिटेड हैं कि हम एक निस्पक चुनाव और एक निर्भीक माहौल में बिल्कुल फियरलेस माहौल में हम लोग इस चुनाव को संपन कराएंगी तो ये एक अच्छे निर्टुत की बात है कि आपने अपना श्रेह सभी उन लोगों को दिया इसमें वास्तिकता भी है लेकिन इसमें निर्टुत का भी एक बहुत इंपोर्टेंस होता है कि किस तरह से आप उनको दिशा दे रहे हैं जिससे वो सब अपना काम बहुत अच्छी तरह से कर पार हैं एक और शोता इस भीच हमार साथ है हलो नमस्कार जी नमस्कार कौन बोल रहे हैं मुहमद इससे पहले जोनर साल अंडूर के जी जी खान साब बोले सार जिससे पहले ग्रेट टुपर से चुना होते थे हाँ जी हाँ जी तो सार उस तरही किसे क्यों नहीं होते हैं जैसे उस तरहीं बहुत बड़ा पिपर होता है जी यह होतना चाहिए कि कम्पेटर पर चुना हो चींटर अपने डगा उसकी परच्छा और अपने हास से वोडिंग करें जी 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 पते नहीं चलता है जी से मिलान करके गंड़ना भी गिंती भी की जाती है उसको री चेक किया जाता है तो ऐसा नहीं है कि आपको पता नहीं चलता कि आपने किसको वोड दिया है और ये पूरी प्रक्रिया निश्पक्ष होती है इतने चेक्स हिसमें हैं कि ये कहना कि मखसीनों से छेड़ चाड़ या हमें पता नहीं चलता ये सही नहीं है चलि बहुत बहुत धनिवाद खान साब आपको और चुकि ये हमारे कारिकम का अंतिम प्रश्ण था तो हम सभी लोगों से विदा तो लेंगे लेकिन सर आप से दो मिनिट का समय जो बचा है उससे हम जरूर जाना चाहेंगे वो संदेश जो आप हमारे तमाम जनता को देना चाहेंगे युवां, महिला, सभी को एक जो संदेश ऐसा है जो उनके दिमाग में रहें और जो इस लोगतंतर के इस महाईगे को सफल बनाएं बैंक की पस्पूख हो सकती और भी कई सारे हैं तो एक तो इसको लेकर के निरास होने की या चिंतित होने की जडरत नहीं है कि मेरे पास वोटर आईडी काड़ नहीं है तो मैं वोट нашIG दाल पाऊंगा दूसरी जो भ्रनती गाउं में खास करकर के है कि मेरे को voter परची नहीं मिली इस बार फला को मिल गई मुझे नहीं मिली तो मैं vote नहीं डाल पाऊंगा तो ये भी गलत है voter परची आपको मिले न मिले आप vote डाल सकते हैं आपका नाम सुची में होना चाहिए आपका नाम voter list में है आप मददान के इंद पर जाएए बिये लो आपकी मदद करेगा आप अपना voter card ले जाए या जैसा हमने बताया अधार pen card जो भी है ले जाएए आप vote डाल सकते हैं तो voter परची का ना होना या voter ID का ना होना कोई कारण नहीं कि आप vote नहीं डाल पाई ये हर मददादा को पता होना चाहिए और अंतिम बात जो मैं कहना चाहता हूँ कि 17 तारिक को चुनाओ है सुकरवार का दिन है मैंने बताया कि और जितनी बाते हुई आप सभी से सब लोग जागरूख हैं लोगों ने अपनी दो दो चार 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 पंक्तियां सुनाई कि सत्प्रसत मददान के लिए का जुनून है आप में आप उसके लिए तयार हैं तो मैं पुना आप से यही आगरह करूँगा कि 17 तारिक को 17 नौंबर को जो हमारे यहां चुनाओ है आपके जो निकट का मददान केंदर है आप अपने मददान केंदर पे जाएं और वोट जरूर डालें स्वेम वोट करें पासपोर्स के लोगों को प्रिडित करें परिवार के सभी लोगों को बताएं वोट जरूर करें 17 तारिक याद रखें बहुत बहुत धन्यवाद आपकी इस अपील को निश्ची तोर पे हमारे सभी शुता ध्यान देंगे और 17 तारिक को मत अवश्ची करेंगे तो हम विदा लेना चाहेंगे आपको धन्यवादेते विसर आपने इतना खीमती समय हमारे तमाम शुता हम आपका भी बहुत बहुत आपार थांक यू मध्य प्रदेश विधान सभा निर्वाचन 2030 इस विशय पर आप प्रायूजित सजी फोनन का रिक्रम सुन रहे थे